दोस्तों, आज 24 मई 2022 है, दिन है ट्यूसडे। मैं हूं Prashant Mavani और मैं आप सभी का Curiously Education में बहुत बहुत हार्दिक रूप से स्वागत करता हूं। आज हम सेवन इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल टॉपिक्स को डिस्कस करने वाले हैं। There are so many things to discuss, तो let's quickly move on. Please make sure कि आप इस लेक्चर को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Share it on regular basis, every single sharing matters. ऐसा मत सोचिए कि कोई और शेयर कर देगा तो चल जाएगा। नो, पर्सनली आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसको शेयर कीजिए, राइट। इस सीरीज़ को हम बड़ा बना सकते हैं और ज़्यादा स्टूडेंट्स इसके साथ जुड़ सकते हैं। The thing is, सबसे ज़्यादा बात जो मुझे चुभती है वो ये है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को इस सीरीज़ के बारे में पता ही नहीं है और एक हफ्ते तक, दो हफ्ते तक अगर कोई स्टूडेंट इसको एक बार देख ले तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि वो इस सीरीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि हर रोज़ नई नई चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर सीखने को मिलती हैं। Do check out my motivational podcast Curiously Forever. FMCG bounce back. Consumer product companies जो हैं उनका कहना यह है कि उनके प्रोडक्ट्स की जो डिमांड है वो जल्द से जल्द रिटर्न हो जाएगी, पर्टिकुलरली जो फाइनेंशियल ईयर का सेकंड हाफ है, यानी कि बाकी के जो छः महीने हैं फाइनेंशियल ईयर के, तो उस टाइम पर हमें एक एफएमसीजी प्रोडक्ट्स में एक जंप देखने को मिलेगा। अभी हम देख रहे हैं कि ये जो करंट क्वार्टर चल रहा है तो इसमें चीज़ें जो हैं वो काफ़ी स्लो चल रही हैं। हमने इसके बारे में भी बात की थी, आपको याद होगा कि जो छोटे पैकेट्स कंपनीज करने लगी हैं, प्राइस इंक्रीज नहीं करती हैं। मैंने विस्तार से ये पूरी स्ट्रेटजी जो है वो आपको समझाई थी। तो प्रॉफिटेबिलिटी और डिमांड, ये दोनों चीज़ें जो हैं वो वापस जंप करेगी, ऐसा एफएमसीजी कंपनीज का कहना है। कब? Second half of financial year में। फाइनेंशियल ईयर की शुरुआत होती है अप्रैल में, राइट। तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये छः महीने हो गया। और उसके बाद अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, तो ये छः महीने की बात हो रही है कि सेकेंड हाफ जो है इसमें एक उछाल देखने को मिलेगा। अब उछाल क्यों होगा, क्यों ये कंपनीज ये कह रही हैं कि चीज़ें जो हैं वो अच्छी होगी उनके लिए? The reason is कि आज भी हमारा देश जो है वो खेती प्रधान देश है और अच्छी बारिश होने की वजह से फसल अच्छी होगी। फसल अच्छी होगी तो किसान जो हैं वो ज़्यादा क्वांटिटी में चीज़ों को बेच पाएंगे और ज़्यादा पैसे कमाएंगे, तो रूरल डिमांड जो है वो इंक्रीज़ होगी। स्कूटर खरीदेंगे, घड़ी खरीदेंगे, मोबाइल खरीदेंगे, कपड़े खरीदेंगे, सो मेनी थिंग्स, राइट। और इसके साथ एलिवेटेड फार्म प्राइसेस भी चल रही हैं। हमने वीट का एग्जांपल लिया था और देखा था कि कैसे वीट की वजह से ट्रैक्टर्स का सेल ज़्यादा हो रहा है।
जो इन्फ्लेशन का प्रेशर है वो आने आने वाले महीनों में धीरे धीरे जो है वो कम होता जाएगा और जो लो बेस इफेक्ट है तो ये कुछ चार ऐसे बड़े बड़े रीजंस हैं जिसकी वजह से उनको ये लगता है। इलेक्ट्रॉनिक मेकर्स का कहना यह है कि उनको ऐसा नहीं लगता है कि इन्फ्लेशन जो है वो ड्रॉप होगा या फिर वीक होगा। एंट्री लेवल प्रोडक्ट्स जो हैं उनको प्राइस का प्रेशर जो है वो फेस करना ही पड़ रहा है। और डाबर इंडिया के जो सीईओ हैं मोहित मल्होत्रा साहब, तो उन्होंने ये कहा कि while there is an immediate pressure, we expect rural demand to recover by end June this year. के एंड जून, जून के एंड यानी कि जुलाई से जो रूरल रूरल डिमांड है, ग्रामीण डिमांड जो है वो वापस रिकवर हो जाएगी। और हमने देखा था कि कैसे छोटे छोटे पैक्स में चीज़ें जो हैं वो बिक रही हैं, बड़े बड़े पैक्स जो हैं वो नहीं खरीद रहे, तो वॉल्यूम और यूनिट सेल्स जो हैं वो डाउन चल रहा है। ओएनजीसी की बात करें तो भारत सरकार जो है वो एक प्राइवेट सेक्टर के एक्सपर्ट, एक प्राइवेट सेक्टर के एग्जीक्यूटिव की तलाश कर रही है ताकि वो व्यक्ति जो है वो ओएनजीसी के कैप्टन ऑफ द शिप की तरह उसको संभाल सके। देखिए ओएनजीसी हमारे देश के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपनी है। 65% जितना डोमेस्टिक ऑयल और 60% जितना लोकल गैस जो है ये ओएनजीसी प्रोड्यूस करती है। और पिछले एक साल से भी ज़्यादा वक्त हो चुका है, मार्च 2021 में शशि शंकर साहब जो हैं वो रिटायर हुए थे और एक साल से ये जो इतनी बड़ी कंपनी है, इतनी इंपॉर्टेंट कंपनी है ओएनजीसी, तो इसका कोई भी फुल टाइम सीएमडी नहीं है। अब देखिए ग्लोबल एनर्जी इन्फ्लेशन काफ़ी बढ़ चुका है, ग्लोबल प्राइस जो है फ्यूल की, ऑयल की, वो काफ़ी ज़्यादा है। तो व्हाट वी नीड, हम हमें चाहिए कि हम हमारे देश में ज़्यादा ऑयल पैदा करें, ज़्यादा गैस का प्रोडक्शन करें और इसके लिए इतनी बड़ी कंपनी जो है इसका परफॉर्म करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो नया जो सीईओ है या फिर सीएमडी जो है, चेयरमैन कम मैनेजिंग डायरेक्टर, तो ये कंपनी को रिवाइटलाइज करेंगे, इसको री एनर्जाइज करेंगे, रिस्क लेने की कैपेसिटी जो है वो कंपनी की और ज़्यादा मजबूत होगी और काम करने का तरीका जो है उसमें हमें एक एफिशिएंसी देखने को मिलेगी। सिलेक्शन कमेटी ने अपना काम जो है वो स्टार्ट कर दिया। फरवरी में ये सर्च कम सिलेक्शन कमेटी की स्थापना की गई थी। अभी तलाश जो है वो जारी है। द मेन प्रॉब्लम या फिर जो की हर्डल हम कहते हैं, क्यों एक व्यक्ति को ढूंढना इतने बड़े देश में डिफिकल्ट हो रहा है, द रीज़न इज़ कि ऐसी सरकारी कंपनीज जो होती है ना, उसकी टॉप पोजीशन पर जो पैकेज होता है वो बहुत ही कम होता है। और इतना ही इंपॉर्टेंट व्यक्ति अगर कोई प्राइवेट कंपनी में काम करेगा तो उसका पैकेज करोड़ों में होगा, राइट? करोड़ों में इन द सेंस के साल का करोड़ों नहीं है, I am talking about महीने में वो करोड़ों से भी ज़्यादा रुपए कमाएगा। और यहाँ पर लाखों में भी सैलरी मीन्स पूरे साल की सैलरी जो है वो भी करोड़ों से ज़्यादा नहीं होगी। तो this is the main reason कि कोई प्राइवेट प्लेयर का व्यक्ति जो है वो इतनी ऊपर की टॉप लेवल की पोजीशन में काम कर सके ऐसा व्यक्ति जो है वो सरकारी कंपनी में जल्दी आना नहीं चाहेगा, क्योंकि उसके लिए तो दो तीन साल जो है वो वेस्ट हो जाएंगे। वो दूसरी कंपनी में जो करोड़ों रुपए कमा सकता है वो नहीं कमा पाएगा, एज we all know. तो अब प्लान जो है ये कमेटी का ये है कि सर्च कम कमेटी जो सर्च कम सिलेक्शन कमेटी जो है, तो अब ये कुछ अट्रैक्टिव पे पैकेज डिज़ाइन कर रही है ताकि एक अच्छे व्यक्ति को right person for the right job at a right time with a right pay is very very important. Human resource की एक बहुत ही सॉलिड ये एक, एक पॉलिसी है, एक, एक लॉ है, आप कह सकते हैं, एक रूल है, एक राइट पर्सन राइट टाइम पर राइट प्लेस पर राइट और राइट पेमेंट ये देना, ये सारी चीज़ें जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Inflation targeting, as we all know कि रिटेल इन्फ्लेशन कितना हो गया है, याद है आपको? 7.79% ये अप्रैल का इन्फ्लेशन का आंकड़ा है जो अभी कुछ दिनों पहले ही हमने इसको डिस्कस किया था। एंड द रीज़न इज़, जब मैं कहता हूँ कुछ दिनों पहले, तो दिस इटसेल्फ मीन्स कि ये एक ऐसी सीरीज़ है दोस्तों कि आपको इसको रोज़ देखना पड़ेगा, you know every single day, तभी जाकर। और ये कोई ऐसा वीडियो या फिर सीरीज़ नहीं है कि आपने एक बार इसको देखा और आप जज करेंगे कि you want to watch it और नॉट. मैं कहूँगा कि कुछ हफ्तों के लिए तो आपको देखना ही पड़ेगा इसको रेगुलर बेसिस पर, और उसके बाद आपको इसका इंपॉर्टेंस जो है वो समझ में आएगा। जनरली क्या होता है कि यूट्यूब पर ग्राफिकल वीडियोस और you know बहुत सारे एनिमेशंस और ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमारी आंखों के लिए तो बहुत ही अच्छी होती हैं। मैं भी देखता हूँ ऐसे वीडियोस, इसमें कोई गलत बात है नहीं, लेकिन इस प्रकार के एजुकेशनल वीडियोस जो है ना वो वो रॉ होते हैं। रॉ इन द सेंस के उसमें अगर एनिमेशंस और बहुत सारे ग्राफिक्स ये सारी चीज़ें डाल दी जाए तो दिखने में तो अच्छा लगेगा, लेकिन उसकी जो रिसर्च कंटेंट की जो क्वालिटी है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो सकती है। तो I would say basically कि ये ऐसा ही सीरीज़ है जिसको आपको कुछ समय तक देखने के बाद ही आप इसको जज कर पाएंगे। पहली बार देखा और आपको लगा नहीं तो I am sorry, वो राइट मेजरमेंट नहीं है। ओके, एनीवे, तो इन्फ्लेशन टारगेटिंग की बात करें, the government is considering some more short to medium term measures. सरकार जो है वो कुछ और स्टेप्स उठा सकती है। सरकार ने सबसे बड़ा स्टेप क्या लिया, पेट्रोल और डीजल की प्राइस जो है उस पर जो एक्साइज ड्यूटी जो है उसको कम की है ताकि इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जा सके। और सरकार का टारगेट ये है कि 60 से 70 बेसिस पॉइंट्स, यानी कि 0.60 से 0.70% इन्फ्लेशन जो है ये कम हो जाए, ऐसी कोशिश है। और आने वाले समय में और ज़्यादा ड्यूटी कट्स हो सकती हैं। एडिबल ऑयल, फिर जो कुछ रॉ मटेरियल हम इंपोर्ट करते हैं उसके ऊपर जो कस्टम्स ड्यूटी लगाई जाती है, तो सरकार इसको भी कम करने के बारे में सोच रही है। इसके साथ जो agriculture infrastructure development cess AIDC जो कुछ चीज़ों पर इंपोर्ट्स पर लगाया जाता है, तो इसको भी कट करने के बारे में सरकार सोच रही है। I am sure कल, अगर कल का लेक्चर आपने अटेंड किया तो you know there are four types of cess, right, that are part of excise duty. Uh, the government is keen to help with inflation management uh, so that monetary tightening is kept to the minimum. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर कि सरकार क्या चाहती है। सरकार ये चाहती है कि जो मॉनिटरी टाइटनिंग है, यानी कि जो रेपो रेट है, ये आरबीआई को इंक्रीज करना पड़ रहा है, तो ये कम से कम इंक्रीज करना पड़े। अभी रेपो रेट जो है ये 4.4% है, सरकार चाहेगी कि ये इतना ही रहे। The reason is कि लोन्स जितनी एक्सपेंसिव होगी तो फिर बिजनेसेस जो है वो नई लोन्स नहीं लेंगे, और नई लोन्स नहीं लेंगे that means they will you know not invest. नया इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा तो नई जॉब्स जनरेट नहीं होगी, नई जॉब्स जनरेट नहीं होगी तो आपकी फिक्स सैलरी नहीं आएगी, फिक्स सैलरी नहीं आएगी तो आप खर्च नहीं करेंगे, और खर्च नहीं करेंगे तो ग्रोथ नहीं होगा। सिंपल इज दैट, राइट. तो ये विशियस साइकिल ना हो, इसके लिए सरकार क्या चाहेगी? सरकार चाहेगी कि इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाए और रेपो रेट या फिर इंटरेस्ट रेट जो है वो ज़्यादा ना बढ़े। अब देखिए हॉट वेदर, ये जियोग्राफी के साथ जुड़ा हुआ टॉपिक है, लेकिन इसीलिए कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में जो सारे सब्जेक्ट्स आपको बेसिक सब्जेक्ट्स होते हैं ना, आपका हिस्ट्री है, जियोग्राफी है, economy, your polity, general science etcetera, तो ये सारे सब्जेक्ट्स जो बेसिक पिलर सब्जेक्ट्स हैं, तो ये एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। और आज के ज़माने में आपको इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच से चीज़ों को समझना है। That is कि जियोग्राफी जो है it's not just geography, geography से हिस्ट्री भी जुड़ी हुई है, जियोग्राफी से इकोनॉमी भी जुड़ी हुई है। और मूडीज इन्वेस्टर सर्विस जो है उसका कहना यह है कि हाई टेम्परेचर की वजह से भारत का ग्रोथ जो है वो हर्ट हो सकता है, इससे इन्फ्लेशन बढ़ सकता है और ग्रोथ जो है वो इससे कम होगा, इससे वीट का प्रोडक्शन कम हो सकता है। हमने कल ही बात की थी कि वीट जो है ना ये एक टेम्परेचर सेंसिटिव प्रोडक्ट है, टेम्परेचर सेंसिटिव क्रॉप है। अगर ज़्यादा धूप हो गई तो वीट की फसल जो है वो बर्बाद हो जाएगी। तो वीट का प्रोडक्शन कम होगा तो इसकी प्राइस इंक्रीज होगी, तो एक गरीब जो है वो वीट को भी अफोर्ड नहीं कर पाएगा, तो फिर वो खाएगा क्या? नंबर वन। नंबर टू, ज़्यादा गर्मी की वजह से लोग ज़्यादा एयर कंडीशन, कूलर्स एक्सेट्रा का इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा पावर की डिमांड होगी, सप्लाई कम है तो ज़्यादा लाइट जाएगी, जो हम कहते हैं पावर आउटेजेस, ये सिचुएशन होगी। पावर चला जाएगा तो चलो आप घर पे बैठे हैं तो थोड़ा बहुत मैनेज कर लेंगे, लेकिन आपकी फैक्ट्रीज कैसे चलेगी, आपकी ऑफिसेस कैसे चलेगी, तो इसकी वजह से ग्रोथ जो है वो भी हर्ट होगा। तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, ग्रोथ हर्ट होगा, और जितनी ज़्यादा गर्मियाँ होगी आने वाले समय में, तो जितना जो ये एक्सट्रीम जो क्लाइमेट में चेंज आ रहा है ना, इसकी वजह से इंडिया को डायरेक्ट इसकी इम्पैक्ट जो है वो फेस करनी पड़ रही है। तो this is a very shocking thing as well as it's it's a matter of concern for us. हमारे लिए ये चिंता का विषय होना चाहिए कि सिर्फ जियोग्राफिकली नहीं, इकोनॉमिकली, सोसाइटी, हर तरह से ये क्लाइमेट चेंज जो है वो हमें अफेक्ट कर रहा है।
वीट एक्सपोर्ट्स के बारे में बात करें तो बड़े बड़े नाम जैसे कि ITC, one of the biggest wheat exporter of our country, Cargill भी एक बहुत बड़ा नाम है। तो ये कंपनीज जो हैं उन्होंने वीट प्रोक्योरमेंट यानी कि ख़रीदने का ये जो कॉन्ट्रैक्ट्स लोकल ट्रेडर्स के साथ किए थे तो उनको कैंसिल किया है। और आपको ये टर्म शायद याद होगी, इसको कहते हैं फोर्स मेजर। तो ये कब किया जाता है? कुछ अनसर्टेन ऐसे इंसिडेंट्स हो गए, एनवायरमेंटल कुछ हो गया, you know, तो ये कोविड के टाइम पर बहुत यूज़ होता था लोन पे करने में या फिर इंस्टॉलमेंट पे करने में। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है उसने ऑल ऑफ द सडन इसको इमीडिएट इफेक्ट से बैन किया है। तो फिर ये बड़ी बड़ी कंपनीज ने सप्लायर से वीट खरीदना बंद कर दिया है, कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो कैंसिल कर दिए हैं और इसकी वजह से सप्लायर्स जो हैं उनके लिए भी एक बहुत बड़ी मुसीबत हो जाएगी क्योंकि उनके पास कोई स्टोरेज की कैपेसिटी नहीं है। कारगिल ने फोर्टीन्थ मई तक जितना भी गेहूं का स्टॉक आया था तो उसको एक्सेप्ट किया, उसके बाद का कोई भी स्टॉक ये एक्सेप्ट नहीं करा because of this ban. Data privacy की बात करें तो आईआरसीटीसी जो रेलवे इसके साथ जुड़ी रेलवे की एक पीएसयू है, तो इसने बजाज अलायंस और लिबर्टी जनरल इंश्योरेंस की वेबसाइट्स में वल्नरेबिलिटी को देखते हुए इनके साथ जो इनकी जो सर्विसेज हैं इनको टेम्पोरेरली बंद कर दी गई है। इससे पैसेंजर का जो डेटा है यह रिस्क पर है और ये जो आईआरसीटीसी है इसकी एक मोनोपोली है टिकट बुकिंग में और इंश्योरेंस कंपनीज जो है इनके साथ एफिलिएटेड है। तो अविनाश जैन और असीम श्रेय इन्होंने रिसर्च की और पता चला कि ये जो इनका एक वल्नरेबिलिटी जो है इसको कहते हैं आईडीओआर यानी कि इनसिक्योर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट रेफरेंस, कि एक पैसेंजर जो है उसकी इंफॉर्मेशन, उसका नाम, journey details, phone number, gender, age, ये सारी चीज़ें जो हैं वो पता चल सकती हैं। तो इस चीज़ को ध्यान में, डेटा प्राइवेसी को ध्यान में रखते हुए इसको कैंसिल किया गया है। टेलीकोस जो हैं वो आने वाले समय में पर्टिकुलरली दिवाली के आसपास 10 से 12% जितना टैरिफ में जो रिचार्ज आप करवाते हैं ना वो 10 से 12% एक्सपेंसिव हो सकता है अराउंड दिवाली। और कंपनीज जो है वो अपना एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र, एक एक व्यक्ति से जो पैसे कमा रहे हैं तो उसको थोड़ा इंक्रीज करने के लिए ये स्टेप्स उठा सकते हैं। वी आई यानी कि वोडाफोन आइडिया ने प्राइस राइज की, लेकिन कोई भी कस्टमर जो है उनका लूज़ नहीं हुआ है। और इनफैक्ट रूरल मार्केट में पेनिट्रेशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है क्योंकि रूरल मार्केट में आज भी स्मार्टफोन का पेनिट्रेशन उतना नहीं है, तो एक बहुत बड़ी मार्केट इन कंपनीज़ के लिए ओपन है। तो यहाँ पर ऑफ कोर्स ये तीनों बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं वो एयरटेल हैं, then we have this Jio and Vi, so they are trying to penetrate in rural market. और आने वाले समय में ये जो दिवाली की बात की तो इससे पहले जो प्राइस राइज की थी, तो अब एनालिस्ट का कहना यह है कि अब मार्केट रेडी है कि एक और हाइक के लिए आ, कोई इश्यू नहीं होगा, मार्केट जो है इसको एब्जॉर्ब कर लेगी, ऐसा एनालिस्ट का कहना। आप देखते हैं कि आगे क्या होता है। That's everything in today's discussion. आज बहुत सारे टॉपिक्स हमने बहुत लिमिटेड टाइम में कवर किए हैं। I am sure आपको सारे टॉपिक्स जो है वो अच्छी तरीके से समझ में आगे होंगे। Please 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 make sure कि आप इस लेक्चर को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर शेयर ज़रूर करें। Spread the word about Curiously Education. Thank you very much to all the students who are constantly supporting me and this Curiously Education family. Lots of love, stay curious, God bless you all. Jai Hind.